सर आज गणेश चतुर्थी है, उस पर मोटिवेट कर दीजिए। देखो बेटा, स्टूडेंट्स के लिए तो मैं इतना ही कहूंगा, जो भगवान गणेश जी हैं, कभी भी आपने बचपन से सुनते आए होंगे कि किसी भी आप शुभ काम को जब स्टार्ट करते हैं तो बोलते नहीं है चलो श्री गणेश करते हैं। सो बेटा याद रखिएगा, अब आपकी लाइफ का, आपकी पढ़ाई का श्री गणेश हो चुका है। सो उस परमपिता परमात्मा से हाथ जोड़ के एक ही प्रार्थना मैं करता हूं कि मेरा हर बच्चा कामयाब हो, जो सच्ची लगन के साथ, सच्ची मेहनत के साथ आगे बढ़ रहा है। और बेटा याद रखिएगा, डेली मैंने हमेशा बोला बोला है कि आप जब कभी भी सुबह पढ़ने बैठे या शाम को पढ़ने बैठे या जब कभी भी आप पढ़ने बैठे, एक बार उस परमपिता परमात्मा का नाम जरूर लीजिए। होता क्या है, आपको आपके कर्म की याद आ जाते कि हाँ भाई मुझे अच्छे कर्म करने हैं, मैंने अपने आप को एक वादा किया है कि मैं पढ़ूंगा तो मैं वाकई में फिर पढ़ने बैठूंगा। वो परमपिता परमात्मा हो सकते हैं जिनका आप नाम धारण कर सकते हैं, जिनका आप नाम ले सकते हैं, वो आपके माता पिता हो सकते हैं। जब भी पढ़ने का मन ना करे ना, तो एक बार अपने माता पिता के चेहरों को देखें, उनके चेहरे आपको ये बताएंगे बेटा वो सिर्फ और सिर्फ इसी इंतजार में बैठे हैं कि हमारे बच्चे की कब नौकरी लगेगी, हमारा बच्चा कब जॉब पर जाएगा। तो वही वो भी तुम्हारे लिए यही दुआएं मांग रहे होते हैं। तो आज से ही श्री गणेश करिए अपनी मेहनत को दोगुनी करने का, अपने इरादे को दोगुना मजबूत करने का श्री गणेश करिए। सो गणेश चतुर्थी पर मेरे लिए आ, मेरी तरफ से जो आप सभी के लिए शुभकामनाएं हैं वो बेटा यही है कि इस गणेश चतुर्थी से स्टार्ट कीजिए, श्री गणेश करिए, अपनी मेहनत को दोगुनी करो, अपने इरादे को दोगुना मजबूत करो कि हाँ आज मैं पॉजिटिविटी के साथ आगे अब बढ़ता जाऊंगा। सिर्फ सिर्फ एक गुरु अपने बच्चे के लिए यही प्यारी दुआ कर सकता है जो हमेशा मैं आप लोगों के लिए करता हूं। बट हमेशा याद रखिएगा बेटा, मेहनत जरूर करिएगा। वो काम मत करिएगा जो बचपन में हम मजाक में करते थे, हे भगवान पास करा देना, मेरा तो आपको पता ही है मैं तो पढ़ता ही नहीं हूं, आप पास करा देना, वो काम मत करिएगा। वो बचपन था बेटा, बीत गया। सच्चाई आपको पता है, भगवान भी मेहनत करने वालों का ही साथ देते हैं। सो उम्मीद है आप पढ़ रहे हैं और वो यूं ही लगातार पढ़ते रहिए। सो मेरी तरफ से यही आप सबके लिए गणेश चतुर्थी पे दुआएं हैं कि परमपिता परमात्मा करे आपकी मनोकामना जल्द से जल्द पूरी हो। आप जिस भी गवर्नमेंट जॉब की तैयारी कर रहे हैं, जिस भी गोल को पाने के लिए आप संघर्ष कर रहे हैं, जल्द से जल्द गोल वो आपको मिले। चलिए पुत्र <clears throat> देखते हैं।
<laughs> अरे क्या छोटे, क्या क्या सुधरेंगे नहीं। कहता ठीक है सर, हम मेहनत दोगुनी कर रहे हैं, आज एक काम करो आप टाइम दोगुना पढ़ा दो फिर। <laughs> आज गणेश चतुर्थी है, सुधरोगे नहीं तुम्हें। मैं टाइम दोगुना बढ़ा दूं तो फिर अगला बैच कहाँ जाएगा? है मेरे को तो कोई दिक्कत नहीं है, दोगुना क्या तीन गुना पढ़ा दूं मेरे बच्चे तुम्हें मैं, फिर अगला बैच कहाँ जाएगा? चलो कोई नहीं, दोगुना पढ़ना है ना तुम्हें, पढ़ाता हूँ तुम्हारा एक क्लास मैं लूंगा अभी, एक क्लास रखूंगा फिर तुम्हारे बैच की दो तीन घंटे की। चलो प्लान करता हूँ फिर अगले वीक में। डन। ये लो भाई, ये गिफ्ट चाहिए था, मतलब प्यारा गिफ्ट मांगा है तुमने, वैसे बहुत अच्छा लगा बेटा। तो अगले वीक में तुम्हारे बैच की मैं दो तीन घंटे की क्लास एक साथ रखता हूँ। डन, खुश?